अइसी निकम्मी सरकार क्या बात कर रहे आप? मुख्य मंत्री जीए मंत्री जी आप ही बता दीजिए कि आपने किस किस को कौन कौन सी चक्की का आटा खिलाया पकि दिल्ली से परची आप की आई यह बता दो सरने ग्रूब से सारजनिक धनिवाद देला के रहेंगे चार लाग नौकरी देंगे और आप धनिवाद देना आप तो सिख्षा मंत्री रहें और इतने शांदार रहें आपके निरने आज भी पूरे देश में गुंचते हैं समर्ती इरानी जी बुलाती थी इनको इनको राय लेने के लिए माननिये मंत्री केंद्रिये मंत्री समर्ती इनानी जी बुलाती थी और पूरे देश के मंत्रियों का समुव बनाया उसका चेर्मेन माननिये हमारे स्पीकर साब को बनाया था मैं अगर गलत बोलू माननिये स्पीकर साब तो आप तुरंत उसको एक्सपेंज कर दें लेकन ये जो मेंड की तरह उचल रहे हो ना ये तुमारे ही गाटे का सोधा है मेरे नहीं है तुमारे को मंत्री मिलता नहीं मंत्री से मुख्य मंत्री नहीं मिलता मुख्य मंत्री से प्रदान मंत्री नहीं मिलता क्या बात कर रहे हो कर रहा हूं ना तो पांच मिट बाकि ग्रीन फिल्ट एक्सप्रेज बढ़ाएंगे हमने दस करोड की सड़कें दीती आप तो पांच में निपट गए क्या बात कर रहा हूं ए जो बजट है ना साब खाटू शाम जी मेरे जिले में है 100 करोड देने की गोशना की है काम पहले से चल रहा है 32 करोड पे हमने पहले ही दे दिये गोविन देव जी के मंदिर में हमारी सरकार ने 100 करोड दिये ये दुबारा उसमें लेकर के आगए पंच 13-14 जगे पर उपचुनाव है उपचुनाव रोग दिये और आज और बताईए ये जनपरतिनीटियों की खिली उडाती है ये सरकार मानिये सवापती स्वीकर साहब मानिये मुख्य मंतरी जी का गिरे जिला उप जिला पर मुख मोजूद जिला पर मुख एमेले बन गया और मोदी जी की लाइने लिखना बंद करो आप से आपके बस में ही नहीं है कि पंचायती राज चुनाव नगर निकाय चुनाव आप करवा दो आप एक भादरा का चुनाव नहीं करा सके हैस्टी हम को चुट्टी बेजना पड़ा क्योंकि वहाँ पर आप हार रहे थे बच्चे पढ़ने जा रहे थे मंतरी जी ने एक जबाब दिया था मुझे उस दिन अपसोस हुआ कि थोड़ा बहुत पढ़ के आते हैं कि नहीं ये कहना कि 8 लाग बच्चों के बराबर का बजट है बाई साब मार्च के अंदर फरवरी और मार्च में विदेशों के अंदर सलेक्षन हो जाता है आपने आज तक आविदन ही नहीं लिए हम मार्च से पहले आविदन ले लेते थे उसके बाज में जिसका सलेक्षन हो जाता उसको पैसे मिल जाते तो वो चला जाता था आज सारे के सारे बच्चे या तो घर से पैसे दे के जा रहे हैं वड़ना उनका एक साल पर बात कर दिया आपने नाम चेंज कर देते लेकिन आज तक फारम नहीं ले पाए इससे ज्यादा और क्या करो कि आप तुलना कर रहे हो आप तुलना कर रहे हो विदेश में हमारा गरीब का बेटा नहीं पढ़ना चाहिए इंगलीश मेडियम स्कूलें बंद कर रहे ह मैं एक बात कहना चाहता है मोदी जी ने कहा था सब्सक्राइब कोई भी जन हितकी योजना बंद नहीं होगी एक बात किसी भी योजना के उपर उन्होंने बजटरी कोई बात नहीं किये एक बात दूसरी बात मोदी जी ने कहा था कि मेरी गारंटी है कि हर्याना और राजस्तान का डिसंबर के अंदर सरकार बनते ही पेट्रोल का भाव बराबर कर दूंगा आज भी 10 रूपे का अंतर है मोधी जी ने कहा था कि ERCP में लागू कर दूँगा इस बजट में लेकर के आए हैं आप देखना जो सीकर सेखावाटी के लिए जो पानी की योजना है उसका बजट में नाम पढ़ा इंद्रा गांदी योजना अगर यह हमारी योजना नहीं होती आप बजट के अंदर पढ़ते इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि ERCP के अंदर 10,000 करोड की वित्ये स्वीकरती जरके हमने टेंडर करके काम चालू कर दिया आपके मुख्यमंत्री जाकर के अवलोकन करके आए और इस बजट के अंदर ठोक दिया ठकाटक ठकाटक क्योंकि टाइप करने वाले वो ही थे इनको तो समझ में नहीं आ तो इनके तो फोटू का चकर था कि वित्यमंत्री जी की फोटू अधियारियों के साथ आनी चाहिए या मुख्यमंत्री के साथ में आनी चाहिए रे फोटू दो सबकी ले लो एक साथ ले लो हमें गोयापती नहीं है लेकिन बज़ट एक बहुत सेंसेटिव डोकुमेंट होता सर इस तरीके से केवल फोटू के लिए एक मेसेज देने के लिए आपस में नोरा कुस्तिय ठीक नहीं रहता है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ एक बात मैं कहना चाहता हूँ लास्ट में मेरी बात एंड करूँगा सर क्योंगे आप मुझे समय कम देखे पता है ये सबकी बावना इनकी यही है एक मुखे मंतरी जी ने लास्ट में जब पहले सतर था उसमें एक बात मेरी और इंगित करके गई ती चाहिए नाम नहीं लिया हो मैं उसका जवाब आज देना चाहता हूँ उन्होंने कहता कि डोटास राजी कौन सी चक्की के आटा बच्चे खाते हैं कि वो बराबर नमर इंट्रिव्य में हो जाते हैं मैं उसके जवाब में कहना चाहता हूँ कि उस दिन मेरा मोका नहीं था, उनका ही मोका था अब वो जवाब देंगे और नहीं देंगे, वो जाने मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुखे मंत्री जी आप ही बता दीजिए कि आपने किस-किस को कोन-कोन सी चक्की का अटा खिलाया कि दिल्ली से पर्ची आपकी आई ये बता दो किस-किस को कोन-कोन सी चक्की का अटा खिलाया कि पहली वार के MLA की पर्ची आई और आपने एक में भी जिसके अंदर कारी करता की पैशार होती है है आपके तो विवाग वो बीच में छीन लिया जाता है लास्ट में बारती जंता पाल दिया है इसमें कारी करता कि खतर हो की एक कविता पड़ गए एक कविता है एक मिनिट में समाप कर दूँगा एक कविता है सर मैंने बनाई है आप एक बने बोल लो तुक नहीं बैठी नाकाम दावे लगातार जनता करे हाहा कार सिर्फ जूट का कारोबार ऐसी निकम्मी परची सरकार अपराद हुआ सीमा पार बच्चियों से बलात कार बढ़ता मैलाओं पर अत्याचार ऐसी निकम्मी परची सरकार नोगरी की आश में युवा लाचार बत्ते को तरसे बेरोजगार कांग्रेस की बर्तियों पर वाई वाई लूट का परचार ऐसी निकम्मी परची सरकार बिना MSP किसान लाचार टेक्स के कर्द से हुआ बेजार हर और बिजली पानी का इंजार ऐसी निकम्मी परची सरकार मिली महंगाई अब की बार हुई कीम्ते पहुँच के बार आम आदमी पर बढ़ता बार ऐसी निकम्मी परची सरकार पच्शीस लाग के इलाज की फुकार बिनाचिरंजी वी स्वास्ते बिमार अस्पतालों में गंदगी अपार ऐसी निकमी परची सरकार मोधी मित्रों को देवया पार बश्टाचार पर करे करार पेट्रोल डीजल से लूट का कारुबार ऐसी निकमी परची सरकार नफरत को बनाया हतायार मंत्री करे दूस पर चार बाला जी से पानी की गुहार ऐसी निकमी पर्ची सरकार कूर्शी को लेकर बड़ी तरकरार इस तीपों का नाटक बार बार ने जनता से कोई सरुकार ऐसी निकमी पर्ची सरकार अपसरों के लगे दरबार जन्ता के नुमांदे लगाएं कतार गुजरात मॉडल ने किया सरमसार ऐसी निकमी परची सरकार ने कल्यान का कोई विचार ने मरियादा ने सेंसकार बासा में छिटरता सेंसकार ऐसी निकमी परची सरकार प्रपगेंड़ को बने हतियार जूट और जूमलों की भरवार बन गया सरकस बनाईती सरकार और ऐसा सिक्षा मंत्री जिसने बच्चों का बेडा खरक्तर करने का ठीका ठोड़ी है ऐसी निकम्मी सरकार ये जो परची सरकार है ना पांच मिट देती हैं दो की जगे आपने भाशन समापत हो गया